नमस्कार दोस्तो जानी केसे में आपका स्वागत है हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही बेल आइकोन को जरूर दबाई जिससे की हमारे सब्वी फीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे प पता है कि हमारे जीवन में स्वास्त का क्या महत है एक कहावत हमें इसके बारे में बहतर बताती है पहला सूख नेरोगी काया अब ये तो हमें पता चल गया लेकिन स्वास्त रहने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए हमारे दिन चरिया कैसी हो इसके बारे में कुछ जरूर कैसा हो हमें रोज सुबह सूर्य दै से पहले उठकर फिर पाल की बना कर और बैठकर एक से देड़ लिटर पानी पिना है पानी अगर चाय की तरह सिप सिप कर या एक एक घुट कर पानी पिया जाए तो बहुत अच्छा इससे पानी हमारे मुह में उपस्तित लार के साथ अच्छे से मिल जाएगी जिससे हमें स्वास्त समंदित बहुत लाब होगा और पहला लाब इससे पेट बहुत जल्दी साफ होगा यानि जिसे कब्स की शिकायते वह दूर होगी सुबह का भोजन सुर्यदे होने के बाद तीन घंटे के अंदर अंदर लेना चाहिए मान लो सुबह सुर्यदे साथ बजे से होता है तो दस बजे से पहले पहले लेना है सुबह का भोजन अगर हो सके तो भारी लेना है शाम का भोजन अगर हो सके तो सुर्यास्त से पहले कर लेना चाहिए एक अच्छे स्वास्ता के लिए एक कहवत है सुबह का भोजन खूद करे दोवर का भोजन मेहमानों को खिलाओ और शाम का भोजन दुश्मनों को खिलाओ इस कहवत के कहने का मतलब है कि सुभा का भोजन जितना हो सके जादा खाओ या हेवी भोजन करे दुपार का भोजन अगर करना पड़े तो सुभा से थोड़ा कम करे और शाम का भोजन दोपहर के भोजन से कम करे झाल